हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 की worksheet number 33, जो कि 17 ऑफ नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Social Science. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Government and Laws. तो चलिए इस वर्कशीट को स्टार्ट करते हैं। What will happen if there is no rules for driving on the road? तो देखिए, रोड पे ड्राइव करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं। मान लीजिए अगर वो रूल्स ना हो तो क्या होगा, हमें बताना है। तो बच्चों अगर रूल्स नहीं होंगे तो रोड पे कभी गाड़ियाँ इधर जाएंगी उधर जाएंगी और एक दूसरे से टकराएंगी, इससे पूरा क्योस होगा और बहुत वहाँ पे एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। सेकंड है, इसको अभी हम लिखेंगे भी। सेकंड है, what will happen if your school does not have a time table for students. अगर आपके स्कूल में जो स्टूडेंट्स के लिए टाइम टेबल होता है वो ना हो तो क्या होगा? अगेन टाइम टेबल होगा नहीं तो बच्चे कभी भी आएंगे कभी भी जाएंगे। जब बच्चे आएंगे स्कूल तो हो सकता है टीचर ना हो, जब टीचर हैं तो बच्चे नहीं हैं, कोई भी कहीं पे भी घूमेगा कहीं पे भी खेलेगा। तो इस तरीके से स्कूल का पूरा डिसिप्लिन ही ख़राब हो जाएगा और फाइनली कुछ भी पढ़ाई नहीं हो पाएगी। ठीक है, तो चलो इन दोनों क्वेश्चंस के हम आंसर लिख लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट सिचुएशन में आप आंसर लिखेंगे, if there is no rules for driving on the roads then it will result in chaos and accidents. Second में आप लिखेंगे कि अगर स्कूल में आपके टाइम टेबल नहीं है, if my school does not have a time table for students then it will result in lack of discipline and hence no study at all. तो इस वजह से हमारे स्कूल में कोई डिसिप्लिन नहीं रहेगा और ना ही वहाँ पे कोई पढ़ाई हो पाएगी। चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमसे पूछा है how are the rules set when you play a game with your teammates. जब आप अपने टीममेट्स के साथ गेम खेलते हैं कोई भी, तो उस समय आप रूल्स कैसे डिसाइड करते हैं? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, rules are decided by all the members as per requirement of the game. तो गेम की जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग ही हम रूल्स को बना लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what to do if any partner does not follow the rules while playing. तो जो हमने ऊपर रूल्स बनाए थे उन रूल को अगर एक या दो पर्सन जो हमारे साथ खेल रहे हैं वो नहीं मान रहे हैं तो हम क्या करेंगे? तो देखिए क्या करना चाहिए ये पूछा हुआ है, तो इसका हम आंसर लिखते हैं, if any partner does not follow the rules while playing then he और she should be given warning. यानी वो पर्सन जो फॉलो नहीं कर रहा है पहले तो उसे वार्निंग देनी चाहिए एंड आफ्टर that अगर वो नहीं मान रहा है तो हम क्या करेंगे, he she should be suspended for the game. तो उसे इस गेम के लिए सस्पेंड कर देना चाहिए और नहीं खिलाना चाहिए। ठीक है बच्चों, आगे हमसे कहा है while doing any work there is a need to make rules and follow them, them as well. तो कोई भी काम करते वक्त ये ज़रूरी है कि उस काम के लिए हम कुछ रूल्स सेट कर लें और उस रूल को फॉलो भी करें। In any country rules have to be made so that people will people can live together all together. तो देखो होता क्या है कि किसी भी कंट्री में लोगों के लिए रूल्स बनाने बहुत ज़रूरी होते हैं, जिससे लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है ये अच्छे से पता हो और वो एक साथ आसानी से रह पाएँ। These rules are called the laws of any country which are different in, uh, way in every country. तो देखो, uh, जो रूल्स हम बनाते हैं उनको कहा जाता है laws, laws of the country, और हर एक कंट्री के अपने अलग-अलग लॉज एंड नियम्स हो सकते हैं। ठीक है, Does, uh, discuss with your parents और teacher and tell whether the laws should be equal for everyone. तो आपको ये बताना है कि क्या सभी के लिए रूल्स एक जैसे होने चाहिए या अलग होने चाहिए। If your answer is yes then give reason. अगर आपका आंसर हाँ है कि हाँ सबके लिए इक्वल होने चाहिए तो आपको उसका रीज़न भी देना है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे yes, equality is everyone's right, क्योंकि जो हमारी इक्वालिटी है वो हर किसी का अधिकार है। Hence the laws should be equal for everyone, इसलिए सभी के लिए जो रूल्स हैं जो लॉज हैं वो इक्वल होने चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Social Science की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को, अ, सब्सक्राइब करें। Thank you.